जिसे किसी के कमी स्पेस है तो उसके लिए बहुत बैटर चीज है यह आपका यह तीक डिजैन दिया हुए है सीजम की वुड़न में आपका बाल का निमें यूज कर सकते हैं वुड़न का फो गिलास लगें दोनों फिरंट पे भी आपको यह भी मिल जाएगा हाग फिलास में मेरे सामने मतब यानि कि मेरे पीछे मेरे साइड मी यह देख पा रहे होंगे भाई शीशम का सारा समान है तो पहचानी कई होंगे कि आज हमारा जो व्लॉग है वो किस पर होने वाला है तो अब तक हमने जितना भी फनीचर देखा वो मिक्स्ट था यानि आपको डाइनिंग लेकिन आज का जो व्लॉग है वो सिर्फ और सिर्फ शीशम पर होने वाला है कि यानिकि जो सबसे बेस्ट लकडी जो होती है जो मानी जाती है वो मानी जाती है शीशम तो आज का व्लॉग उसी पर होने वाला है कि उसके फरनीचर सहम देखने वाले हैं तो व्लॉग को एं तक जरूर देखिएगा और चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले ताकि जब भी मैं वीडियो अप्लोड करूँ वह जो नोटिफिकेशन है वह आपको लिले तो चले शुरू करते हैं आज का व्लॉग तो यह स्टड इसके बहुत बैटर चीज है और इसके डाइनिंग होती है तो कम इसके चेर भी चेर से ना वह इस तरह से जो पर भी गद्दी लग जाएंगी वाव बेर मतलब होता ना इसकी फेस बेस पी नहीं जाएगा और आराम से यूज होगा यह बहुत अच्छा है और चार कहीं मिले अर्वाद तो पूरा शीशम का है और यह आप इसमार पीस लग रहा है इसे बहुत स्पेस बचेगा बहुत ज्यादा अगर चेश्टर चेएं तो हमार पास शीशम के चेश्टर चेश्टर केविनेट में मिल जाते हैं यह तिसे टीवी के बिनेट होते है उसके प्रपस से य यह वो पूरा जो होगा यह जाल को पूरा पूरा इस में है नहीं हैंडल तो कोई बार निथा जूच में आगया जी और this तरह से यह उपराईजaja यह 14,000 देजाइन आ गया तब भी लेंगे आपको इसमें इस तरह से आपको देखा दिया है यह भी चार फिट में है आपको सी समें सूज रहे एक चैहिए हमारे पासूज रहे हैं इस सी सम की लकड़ी में आपको जी सम पर उपर सू रहे के इसका लूगों देखो आप डिजै इसमें भी तीन कबर्ट सें दो मतलब तीन ड्रॉज रहता है यह बहुत बहुत अच्छा डिजाइन लगता है और काफी काफी डिमांड में रहता आपको मैं अंदर से दिखाती हूं और इसका यह जो गहराई है यह कितनी की रहेगी देफ तैसी रहती समें डेड़ फिट के 18 समणारी वाला है यह जी तो सिसे आज तरայला कर दिखाती हूं इए जू हैं खोड़ कर देखिए इसका और यह कित्ने का रहेगा यह एक काफी स्मार्ट पीस है और पोरा शीशा में बहुत यह च्छा है यह ब़ुन लगा है इस पे सामने और किरोगरी का समारी रखना वहाँ तो समने चम्ति तो इसलिए यह इसलिए इसलिए शीशे वाला है इसका भी है यह के जो इतनी सारी cabinet से लिए जो पर यह जो काबिनेट्स रखने हैं गेंगे इस हमकेश रहे होते हैं उसकी साइडे में रखने के लिए इसका चारहजार रुपे का अच्छा एक साइड टेवल का कितना बोला अपने चारहजार रुपे का ठीक है यह आप यह देखें यह वि रहेगा यह भी आपका चारहजार रुपे का है लाइट्स चली गई है कोई बात नहीं हमारा जो फोन है वह अभी तक शूट कर रहा है तो ठीक है एक मिनट तो लाइट आ चुकी है और अब हम शुरू करते हैं फिर से आपना जो हमने व्लॉग छोड़ दिया था तो यह सब हमने कितना गाता आपने कितना गाता चारहजार रुपे कोई समय ले सकते हो इसम आपको सारे डिजैन मिल जाएंगे और किसी को स्टूलों की नीड होती है तो इसका प्रेज रह वाला 35 पे के तीन स्टूल है कहीं भी यूज कर सकता है भी मट्रिल मैं सीजम की लगडें बने आपका साड़े बारा है जारो पूर पर आप दर सीजम की लगडी में और इसका आपका डिजैन देख सकते हो इदा सारे में लगजरी बिजाइन बनावा इसके उपर साइड में इस साइड बहुत ही पुक्सूरत है और मुझे एकदम सही लगा कि ये चेर का मुझे प्राइ प्राइज रहने वाला है आपका साड़े आठ हजार रुपे साड़े आठ हजार रुपे और प्रोपर सीजम की लगडी में बनावा हुथी खुशूरत है और मुझे ये जो साइड में ये बैट जो भाई इसके ये आपका गार्डन सेट होता है वैसे आप इसे बालकाने मे प्रोपर रहता है ये सीजम की लगडी है वह जो फूलता है वोड में सिकायता है ये पिर उपर लगडी है इसमें कोई शू नहीं है कोई प्रोब्लम ही नहीं है ठीक है और ये जो है ये भी कबड़्स है ये जो मैं आपको यहां से आगे से पिखेगा नो अच्छा ये इस दौन शे ये वाला में देखें हाँ यह आपका चार्जेर के साथ यह पड़ेगा साठे बाहाँ जारुपै अगर इसमें आप स्मोल इसमा जाते हो दो चेरों एक टेबल के साथ बीमिल लियाएगा वह उसका मिल जाएगा तो इसका प्रेज देवाई साथ 12,000 रुपै और उ पानी दिखता देख वोल मांट लगा हुआ है इसका प्रेजने वाला इतीन हजार रूपर आप इसे वोल फिक्स करके कुछ भी शोपी आईटम लगा सकते हों यह भी फिरोपर आपकी सीसम की लगडी में ठीक है और शीशम में अब हमारा जो इससरफ यह रह गया है हम यह तरह से हैं यह लोडाउट लेकिन भाई शीशम की लकड़ी है वो अपने आप में बहुत ही बहुत ही इच्छी होती है बहुत सॉलिड होती है सालों साल चल रहे होती है और इस तरह से आपको भी आद दिखाना एक बड़ ड्रॉप मतब यह है कबड यह आपके प्रोर्रामिल लेखने के लिए इसमें तरह आपको गिलास लगें वे हैं दोनों फिरंट पे भी और दोनों साइड वे लगें इसका प्राइज नेवाला सोले जार रुपे यह कि रोपन बुक सेल इसका प्रेन वाला 12 जार उपन बुक सेल पर किलो करी में आपको यह भी मिलियाएगा हाफ अगर आप बुक्स रखना जाते हैं और यह जो कपड है वो इस तरह से हैं मैं आपको फुनीशी से यह जो है या आपको बहुत दिखा दीजीगा इतना है डेफ्ट काफी है अच्छा काफी है को भी समान रख सकते हो आप 18.5 फिट का देफ्ट बनावा है पूरा प्रोपर यह काफी अच्छा है तो काफी अच्छे डिजाइंस यहां पर आपको देखने को बनेंगे तो भाई शीशम में इनके पास यह आपने देखा नीचे की कॉफी टेबल्स हैं इस तरह से आपको बहुत सारे डिजाइंस में कॉफी टेबल्स आपको मिल जाएंगी और अब हम अब हम देखने वाले हैं शीशम के बैड्स हमने हाला कि एक दो वेराइटी पहले भी देखी थी लेकिन यहां पर अब जो है वो सिर्फ और सिर्फ शीशम है तो यानि कि आपकी जो पूरा यह जो बैड है यानि कि जो धांचा सा खड़ा हुआ है यह सिर्फ और सिर्फ पड़ी जो है वो शीशन की इसमें यूज हुई है और यह जो आपको पूरा बेट पड़ेगा वो पड़ेगा 40,000 रुपे का तो इस 40,000 रुपीज का है तो अब मैं आपको दिखाती हूँ अगला जो बेट है यह कबर्ड के साथ है यह भी पूरा का पूरा शीशन में है तो मुझे जो है ना शीशन की डिजाइन बहुत पसंद आते है तो मैं आपको पास से लिए जाकर दिखाती हूँ कि किस तरह से इसमें जो स्टोरेज है आप यहां पर इस तरह से इसको खुल कर अपना बेट के जो पास में ही है आप वो सामान रख सकते है तो मुझे बहुत पस चाहिए तो यह आपको तकरीबन तकरीबन पढ़ जाएगा 28,000 रुपे का और इसके आगे हम चलते है तो यह जितने भी आप जो कस्टमाइज भी करा सकते हैं यह जो है ना साइज इस तो कस्टमाइज भी करा सकते हैं तो आप यह जो देख रहे हैं यह सिंगल बैट में है और इसमें भी स्टोर करने के लिए चीज़े हैं मैंने भी आपको बोला है कि आप ज़रा पास से दिखाएंगे कि किस तरह से जो चीज़े हैं इसमें जो कबड़ हमें मिलती हैं बेट में वह बहुत अच्छी हैं तो आप यह देखिए इस तरह से खोल कर आप यहां पर यह पड़ेगा आपको 25,000 रुपय का और इसके जो साइड में आप यह देख रहे हैं अभी यह आपको पड़ेगा 22,000 रुपय का तो जैसा कि मैंने कहा कि कस्टमाइज भी आप साइज करा सकते हैं पूरा शीशम है और मैंने पूछा भी यह गारांटी वारंटी तो बह आ क शीशम की लकडिक का सारे फरनीचर मतलब जितना भी हमने फरनीचर दिखा है वो सारा शीशम में था और कैसा लगा व्लॉग तो कॉमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताईएगा क्यों कि कॉमेंट अगर आप करते है न तो मुझे पता चलता है कि जो मैं कॉंटेंट क्रि जीर तबने के लिए मुझे दीजी इजाज़त नमस्कार